Linear transformation and matrix topic से ये है नेक्स्ट क्वेश्चन। टी एक लीनियर ऑपरेटर है आर क्यूब पे, तो टी डिफाइंड इस तरीके से है। मैट्रिक्स ऑफ टी निकालनी है relative to basis this one, और उसके बाद हमें कुछ ये चीज़ वेरीफाई करनी है। सबसे पहले फर्स्ट पार्ट सॉल्व करते हैं इसका। होपफुली ये वाला पार्ट भी काफ़ी बार फुल मार्क्स का आ जाते हैं, जब तक सेकंड पार्ट ना पूछा जाए तब भी। सो फर्स्ट पार्ट का सोल्यूशन देखते हैं। आपके पास T of one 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 put करना है। T of one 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 put करोगे तो आपके पास क्या बनेगा, it will be three one minus four minus three और थ्री, ठीक है। फिर T of one one zero put करोगे तो ये जब वन वन जीरो पुट करोगे आप तो यहाँ पे देखो वन वन जीरो, वाई की वैल्यू वन, जेड की वैल्यू जीरो, एक्स की वैल्यू वन, वाई की वैल्यू वन और एक्स की वैल्यू वन, तो वन वन जीरो पुट करना है। वन वन जीरो पुट करोगे तो आपके पास आएगा टू माइनस थ्री और थ्री, ठीक है। वीडियो को पॉज करके वेरीफाई करो ये वाली चीज़। Then T of one zero zero put करोगे तो आपके पास क्या बनेगा, तो वन जीरो जीरो, ये तो जीरो बनेगा, ये वन बनेगा और ये थ्री, तो ये बनेगा zero one three, zero one three. अब एक एक करके आपको इन तीनों को लीनियर कॉम्बिनेशन की फॉर्म में लिखना है, इनको लीनियर कॉम्बिनेशन। तो हम क्या करते हैं, जैसे मान लो एक्स वाई जेड कोई भी वेक्टर है, उनको लीनियर कॉम्बिनेशन में लिख लिया one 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 plus C two one one zero plus C three one zero zero, इनके लीनियर कॉम्बिनेशन में लिख लिया। तो आपके पास क्या बनेगा, C one plus C two plus C three, ठीक है। फिर आपके पास बनेगा C one plus C two, फिर आपके पास बनेगा सी वन अकेला, तो ये बनेगा X comma Y comma Z. अब कंपेयर करो, सी वन की वैल्यू जेड के बराबर आएगी, C one plus C two की वैल्यू वाई के बराबर आएगी और C one plus C two plus C three X के बराबर। तो यहाँ से सी वन की वैल्यू तो जेड निकल गई directly, C one plus C two किसके बराबर है, वाई के बराबर है, तो सी टू की वैल्यू किसके बराबर होगी, वाई माइनस जेड के बराबर, ठीक है। और C one plus C two plus C three किसके इक्वल है, एक्स के इक्वल है। सी वन की वैल्यू आ गई जेड, सी टू की वैल्यू आ गई वाई माइनस जेड और C three equal to X, ठीक है। तो सी थ्री की वैल्यू किसके इक्वल आ गई आपके पास, एक्स माइनस वाई के इक्वल आ गई। तो आपके पास सी वन की वैल्यू बनी जेड, सी टू की वैल्यू बनी Y minus Z, C three की वैल्यू बनी एक्स माइनस वाई।
तो ये वैल्यूज इसमें पुट करनी है C one C two C three की। तो x comma y comma z को हम कैसे लिख सकते हैं, इसे लिखेंगे z into one one one, C two की वैल्यू आएगी y माइनस जेड, ये बनेगा वन वन जीरो, और सी थ्री की वैल्यू आएगी x माइनस वाई, ये बनेगा वन जीरो जीरो। अब आपके पास ये जो वेक्टर्स हैं इनको लीनियर कॉम्बिनेशन में लिखना है इसके बेसिस के, तो हम एक एक करके लिखेंगे। सबसे पहले थ्री माइनस थ्री थ्री को, सबसे पहले किसे लिखेंगे, थ्री माइनस थ्री थ्री को। तो देखो z को पुट कर दो, ये x, ये x का काम, ये y का काम, ये z का, x y z, तो z को पुट कर दो थ्री, y माइनस जेड को पुट करो minus three minus three minus six, और x माइनस वाई को पुट करो ये भी आएगा सिक्स। तो z की वैल्यू आ गई थ्री, यहाँ पे y माइनस जेड की वैल्यू किसके बराबर आएगी, माइनस सिक्स के बराबर, और x माइनस वाई की वैल्यू आएगी प्लस सिक्स के बराबर। तो थ्री आ गया, माइनस सिक्स आ गया, प्लस सिक्स आ गया। देन नेक्स्ट आपके पास बनेगा, आ, ये हमारे पास था टू माइनस थ्री और थ्री। अब यहाँ पे एक्स वाई जेड है, जेड का काम ये करेगा, वाई माइनस जेड का काम माइनस सिक्स बनेगा, x minus y, x minus y तो फाइव आएगा। So it will be three minus six और यहाँ पे आएगा आपके पास प्लस फाइव। लास्ट आपके पास क्या था, जीरो वन और थ्री, तो जीरो वन थ्री में जेड की वैल्यू तो थ्री आ गई, प्लस यहाँ पे वाई माइनस जेड होगा, तो वाई माइनस जेड कितना आ गया, माइनस टू आ गया, ये आ गया माइनस टू, और x माइनस वाई की वैल्यू आ गई माइनस वन। ठीक है, अब यहाँ पे बाकी सब चीज़ें एज इट इज़ रहेंगी, ये वेक्टर्स, ये वेक्टर्स और ये वेक्टर्स एज इट इज़ नीचे आएँगे। मतलब किया क्या आपने, आपने सबसे पहले Transformation में ये बेसिस का ये वेक्टर पुट कर दिया, पुट करके एक आउटपुट वेक्टर आ गया, उस आउटपुट वेक्टर को इनके लीनियर कॉम्बिनेशन में लिखा। ठीक है, तो यहाँ से क्या निकली, इस सिंबल का मतलब होता है matrix of T with respect to basis B, इस सिंबल का ये मतलब होता है। तो जब आप इसे लिखोगे properly, three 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 minus six minus six minus two, ठीक है, फिर आपके पास बनेगा, आ, सिक्स फाइव और वन, सिक्स फाइव और माइनस वन। ठीक है, हम इस मैट्रिक्स का ट्रांसपोज करेंगे तो ट्रांसपोज करने के बाद आपके पास क्या आएगा, ये जो मैट्रिक्स होती है कोफिशिएंट्स की, इनका ट्रांसपोज लेना होता है हमें। तो three minus six minus six, three minus six five, three minus two minus one, जैसे ये था ना, तो इसे एक कॉलम में लिख दिया, इसको ये जो कोफिशिएंट्स थे इनको इस कॉलम में लिख दिया, ये जो कोफिशिएंट्स थे इनको इस कॉलम में लिख दिया। तो ये आपके पास क्या आ गया, इसे इक्वेशन को मान लो आप, अ, इक्वेशन नंबर वन, इस इक्वेशन को इक्वेशन नंबर वन कंसिडर कर लिया। सेकंड पार्ट में आपको ये चीज़ शो करनी है, पहले मतलब समझते हैं। सेकंड पार्ट में आपको शो करना है कि matrix of T with respect to basis B, ठीक है। इसे रीड हमेशा ऐसे करो कि ये मैट्रिक्स टी की मैट्रिक्स है with respect to basis B, और नेक्स्ट आपके पास है कि कोई भी वेक्टर v है उसकी matrix with respect to basis B, किसी भी वेक्टर की matrix with respect to basis B. Then आपके पास ये क्या होगा, T of V, T of V की matrix with respect to basis B, इसकी मैट्रिक्स इसके रिस्पेक्ट टू। तो टी ऑफ वी तो आपने निकाल लिया, वी कोई भी वेक्टर था एक्स वाई जेड, तो एक्स वाई जेड को आपने कैसे लिखा, एक्स वाई जेड कोई भी वेक्टर था तो उसे कैसे लिखा, Z into one comma one comma one, Y minus Z into one one zero और X minus Y one zero zero. तो मैं यहाँ पे क्या लिखूंगा कि कोई भी वेक्टर है with respect to basis B है, उसकी मैट्रिक्स क्या बनी, जेड वाई माइनस जेड और एक्स माइनस वाई, ठीक है। तो ये आपके पास मैट्रिक्स आ गई इसकी और ये आ गई इसकी। सो, अब हमें ये वेरीफाई करना होता है। वेरीफाई करने का मतलब है कि ये एक मैट्रिक्स आ गई और ये दूसरी मैट्रिक्स आ गई आपके पास। अब हम इसे निकालते हैं T of V with respect to basis B, ठीक है। सो, सबसे पहले टी ऑफ वी की वैल्यू किसके बराबर है, टी ऑफ वी का मतलब आपके पास है, आ, so two Y plus Z और ये एक्स माइनस फोर वाई और ये थ्री एक्स। ये T of Y, T of V है, ये एक वेक्टर है, इसको किसके लीनियर कॉम्बिनेशन में लिखना है, बी के। तो अगर हमें मैट्रिक्स निकालनी है तो हम क्या करेंगे, two Y plus Z X minus four Y और थ्री एक्स, इसे लिखेंगे लीनियर कॉम्बिनेशन किसके, C one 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 one, C one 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 plus C two one one zero plus C three one zero zero.
ठीक है, तो यहाँ पे सी वन की वैल्यू आपके पास आएगी थ्री एक्स और सी टू की वैल्यू आएगी minus two x minus four y और सी थ्री की वैल्यू आएगी minus x plus six y plus z. ये वेक्टर एज इट इज़, ये वेक्टर एज इट इज़, ये वेक्टर एज इट इज़। तो ये निकालेंगे कैसे? ये निकालेंगे simply C one plus C two plus C three equal to this number, C one plus C two equal to this number, then C one equal to this number. तो आपके पास ये मैट्रिक्स आएगी, matrix of trans T of V with respect to basis B. ये क्या बना? ये बनी three x minus two x minus four y minus x plus six y plus z. ये मैट्रिक्स बनी आपके पास। ठीक है, तो वेरीफाई करने वाले पार्ट में आपके पास क्या था कि टी की मैट्रिक्स बी के साथ, वी की मैट्रिक्स बी के साथ और टी ऑफ वी की मैट्रिक्स बी के साथ। तो सबसे पहले ये वाली मैट्रिक्स लिख लो आप लोग। ये मैट्रिक्स क्या थी? ये मैट्रिक्स थी three minus six minus six, three minus six five, three minus two minus one. और इसकी मैट्रिक्स क्या थी? Z Y minus Z x minus Y. So इनको मल्टीप्लाई करके आपके पास क्या बनेगा? इनको मल्टीप्लाई करके बनेगा three x minus two x minus four y minus x plus six y plus z. ठीक है, सो ये फाइनल आंसर होगा वेरिफिकेशन वाले पार्ट के साथ। तो कंप्लीट क्वेश्चन ये है, थोड़ा सा लेंथी आपको लग सकता है पर ये उतना ही इजी है। कंसेप्चुअली जितना भी लीनियर Transformation एंड मैट्रिसेस वाला पार्ट है उन सब में आपको एक ही चीज़ करनी होगी। क्या चीज़ करनी होगी कि आपको बस लीनियर इक्वेशन सॉल्व करनी आनी चाहिए। लीनियर इक्वेशन सॉल्व करने में जितना आप इजीली सॉल्व कर सकते हो उतनी ज़्यादा मार्क्स आप स्कोर करोगे इस वाले पर्टिकुलर टॉपिक में। फिर से एक बार गो थ्रू करते हैं कि हमने किया क्या एग्जैक्टली। आपको सबसे पहले बोला कि मैट्रिक्स निकाल के दे दो टी की relative to basis this one. तो सबसे पहले आपने ये वेक्टर पुट किया, फिर ये वेक्टर पुट किया, फिर ये वेक्टर पुट किया। आपके पास कुछ आउटपुट वेक्टर्स ये आ गए। अब आउटपुट वेक्टर्स आ गए आपके पास। अब इस आउटपुट वेक्टर को इनके लीनियर कॉम्बिनेशन में लिखना है इस बेसिस के। तो आउटपुट वेक्टर को आपने इनके लीनियर कॉम्बिनेशन में लिख लिया। तो हमने वो चीज़ करने के लिए क्या किया, कोई भी वेक्टर एक्स वाई जेड ले लिया, उसे लीनियर कॉम्बिनेशन में लिखा, तब हमें सॉल्व करने में इजी हुआ क्योंकि हमने डायरेक्ट ये वाली वैल्यूज पुट कर दी। ठीक है, फिर हमारे पास मैट्रिक्स निकल गई और फिर हमने निकाल ली matrix of vector with respect to basis B.
तो ये भी हमारे पास ये मैट्रिक्स निकल गई। फिर हमने T of V, T of V basically एक वेक्टर है, उस वेक्टर को इनके लीनियर कॉम्बिनेशन में लिख दिया। लीनियर कॉम्बिनेशन में लिखने के बाद ये मैट्रिक्स आ गए। वेरीफाई करना था, इन दोनों को मल्टीप्लाई किया, ये एक मैट्रिक्स है, ये दूसरी मैट्रिक्स है, मल्टीप्लाई करके आपके पास फाइनल आंसर ये आ गया। अभ्यास सब चीज़ों को आसान बना देते हैं। तो अगर आपको ये डिफ़िकल्ट लग भी रहा होगा तो मिनिमम दो से तीन बार प्रैक्टिस करके आपको ये बहुत आसान लगने वाला है। पढ़ते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए Abhyaskul के साथ।